तेरे बच्चों सम्मानांतर चत्रभुज से समंधित एक और प्रबे हमारे सामने है और इस प्रमे के आधार पर हमें ये सिद्ध करना है किसी समानांतर चत्रभुज में आमने सामने के भुजाएं बराबर होती है समानांतर चत्रभुज की जो शर्थ है वो ये कहती है कि किसी चत्रभुज की आमने सामने के भुजाओं के जोड़े समानांतर होते है अब यह आपने प्रूफ किया है कि समरानता चत्रभूच का कोई विकर्ण उसे दो त्रिभूचों में बाड़ता है वो दोना त्रिभूच सरवांग सम होते हैं अब एक नई प्रावपर्टी एक नया गोणा आपके सामने और आने वाला है जो आपको बताता है कि समरानता चत्रभूच के आमने सामने की भुजाएं बराबर भी होती है तो इसे हम देखते हैं प्रमेग रूप में और इसे सिद्ध करते हैं तो यदि हम सिद्ध करने की भाशा में यहां लिखें तो हम लिख सकते हैं कि भुजा A B समानानता चत्रपुच A, B, C, D में भुचा A, B बराबर है अपने सामने के भुचा C, D, K और इसी तरह से भुचा A, D बराबर है अपने सामने के भुचा B, C, K इसे हमें देखना है क्या सचपुच में ऐसा होता है यदि ऐसा होता है तो हमें एक नई चीज मिलेगी समनांतर चत्रभूज के बारे में तो चलिए पहले इसे हम दो त्रिभूजों में विवाजित करें और उसके लिए एक विकर्ण खीचे जो A और C शीरसों को मिलाता है हमने ये एक पट्री ली सेट स्क्वेर के इस्तेमाल कर रहे हैं पर और बिंदू A को C से मिला रहे हैं इसे हमें इस कटी हुई लाइन से मिला दे ये रशना A C की समनांतर चत्रभूज A B C D को दो त्रिभूजों में बाटती है त्रिभूज A B C और त्रिभूज A C D हम भूजाओं को ये दि बराबर करना चाहा रहे हैं तो आप देख सकते हैं जिन भूजाओं के बारे में बात कर रहे हैं वो दो अलग-अलग त्रिभूजों के भूजाएं हैं हम AB और CD को आपसे बराबर सिद्ध करना चाहते हैं और BC और AD को आपसे बराबर सिद्ध करना चाहते हैं तो आपने पहले भी ये किया हुआ है कि जब हम भुजाओं को बराबर सिद्ध करना चाहते हैं तो त्रिभुजो के सर्वांग समता के गोड़ का इस्तमाल करते हैं. तो जैसे हमें AC विकर्ण कीचा ये समयनन्ता चत्रफॉज दो त्रिभुजो में बढ़्ट गया. यदि इन दोनों त्रिभुजो को हम सर्वांग सम सिध्य कर पाएं, तो आप कहा सकते हैं कि ये सरवांग सम त्रिभूजों की संगत भुजाया आपसे बराबर होती है और आपने पहले वाले प्रेमे में ये सिद्ध किया है कि चत्रभूज A, B, C, D ये किसी भी चत्रभूज का विकर्ण उसे दो सरवांग सम त्रिभूजों में बाटता है तो इस आधार पर आप सीदे सीदे भी कह सकते हैं लेकिन फिर सम एक पर उस प्रक्रिया को दोराना चाहेंगे और हम देखेंगे क्या दोनों त्रिभूज सरवांग सम हैं तो इस त्रिभूज और इस त्रिभूज के बारे में हम बात करें और देखें क्या है सरवांग समय तो आईए देखते हैं A, B और D, C आपस में समनांतर है और A, C तिर्यक रेखा उन्हें काट रही है तो हम लिखें A, B समनांतर D, C और C, D के और तिर्यक रेखा A, C उन्हें काटती है तिर्यक रेखा A, C उन्हें काटती है इस इस्थिति में आप देख सकते हैं कि ये कोण इस कोण के बराबर है आप चाहें तो लिख ले कोण B, A, C इसलिए यहां चूकी लिख सकते हैं यहां है इसलिए कोण इस कोण का हम पढ़ेंगे B, A, C कोण B, A, C बराबर है इस कोण के इसे आप कोण D, C, A कह सकते हैं कोण D, C, A के माली जी यह आपका कत्वन एक हुआ अब इसी तरह से आप देखिए कि A, D, B, C के समन अंतर है फिर से हम लिखें चूकी A, D समन अंतर है B, C के और समन अंतर देखा A, C उन्हें काटती है तीरेक रेखा A, C उन्हें काटती है तीरेक रेखा A, C उन्हें काटती है तो ऐसी इस्तिति में यह जो कोण बन रहे हैं यह एक आंतर कोण है और बराबर है इस कोण को हम लिखेंगे कोण D A C कोड D A C बराबर है इस कोड के इससे आप लिख सकते हैं कोड B C A कोड B C A कोड D A C बराबर कोड B C A यह आपस बराबर है यह आपका कथन दो हुआ और भुजा A C दोनों तरी भुजों में हैं तो आप लिख सकते हैं A C बराबर A C ये तीसरा कतन है जो त्रिभूज के तीसरे आयोग के बराबर होने के बारे में बात करता है इन तीनों कतनों के अधार पर आप कह सकते हैं कि त्रिभूज ABC त्रिभूज ABC सर्वांग सम है त्रिभूज ACD के या त्रिभूज ADC के ये दोनों त्रभूज सर्वांग सम हो गए तो इनकी संगत भुजाएं आपसे बराबर होंगी तो पहले वाले त्रभूज की भुजा A, B दूसरे त्रभूज की भुजा C, D के बराबर होगी तो हम लिख सकते हैं इसलिए A, B बराबर D, C या C, D और दूसरी भुजा A, D अपनी संगत भुजा B, C के बराबर होगी तो इसे भी आप लिख सकते हैं भुजा A, D बराबर भुजा B, C ये आप सिद्ध कर पा रहे हैं इन दोनों त्रभूजों में जो संगत भुजाएं हैं आपसे बराबर हैं तो आप देख रहे हैं कि A, B, C, D आपसे बराबर है और A, B और B, C भी आपसे बराबर है तो आप देख पा रहे हैं जो आपको सिद्ध करना था कि इस समनानतर चत्रभुज A, B, C, D की आमने सामने की भुजाएं भी आपसे बराबर हैं झाल झाल